99% लोग diabetes होने के दोरान करते हैं यह एक गलती जिसकी कान से दवाईयां लेने के बावजूद भी उनका blood sugar level control में नहीं आता और इसी गलती की कान उनको किसी की kidney खराब हो रही है, किसी का liver खराब हो रहा है, किसी को paralysis आ रहा है, किसी को brain stroke आ रहा है, किसी को heart attack आ रहा है यानि इस diabetes की बीमारी के complication उनको हो रहे हैं, और उनकी सिरफ एक गलती है का, यदि दोस्तों वो एक गलती ना करेंगे, तो जितनी वो दवाईयां ले रहे हैं न, उन सब से उनका sugar level हमेशा normal बन रहेगा, हमेशा control में बन रहेगा, नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको diabetes की बारे में complete knowledge दूँगा, जिससे कि आप अपने घर पर अपने आप जो दवाईयां ले रहे हैं, उन दवाईयों के साथ ही अपने sugar level को control कर सकते हैं, दोस्तों यदि आप ये कहें कि आप सिर्फ दवाईयां खाएं, चाहे वो देशी हो या अयुर्वेदिक, चाहे मैं बताऊं, चाहे कोई और बताएं, और आप sugar level को बिल्कुल जड़ से खतम कर देंगे, तो यह बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि sugar एक ऐसा रोग है, जो बिल लाइप स्टाइल को भी मैनेज करना होगा, और इस लाइप स्टाइल के दोरान ही, लोग यह एक महत पून गलती करते हैं, दोस्तों आज भारत में 7 करोड 70 लाग से जादा लोगों को डाइपटीज की बीमारी हैं, और 5 करोड से जादा लोगों को अगले कुछ सालों में हो आप जानते ही होंगे, इसके कॉंपलिकेशन की तो भरमार है, आप इसको कंट्रोल करके, इसको मैनेज करके, आप इस डाइपटीज की बीमारी को भी कंट्रोल में रख सकते हैं, और इसके कॉंपलिकेशन से भी, सभी परकार के कॉंपलिकेशन से भी बचे रहते हैं, दोस् आपको घेर लेती हैं, किसी का लीवर खराब हो जाता है, किसी को किल्टनी के समस्या आ जाती है, किसी को कोलोस्टोल की किसी का बिलड प्रेसर बढ़ने लगता है, यानि बहुत सारी बीमारियां सरीर में जनम ले लेती हैं. और दोस्तों वैसे भी, यदि आप सुगर को कंट्रोल में करना चाहते हैं, इसका सही से समाधान करना चाहते हैं, तब आपको ऐसा करना होगा, कि आपका स्रीर खुद से इंसलीन बनाना और उसका इस्तमाल करना शुरू करते हैं. वैसे 80-90% केसिज में इंसलीन बनता ही नहीं है, और लोगों को इसके इंजेक्शन बाहर से लेने पड़ते हैं. लेकिन आज की इस वीडियो में जो दिंचरिया मैं आपको बताऊंगा, यदि आप उस तरीके से उसका पालन करेंगे, तो दोस्तों आप अपने डाइप्टि या कम होती जाएंगी. एक नॉर्मल इंसान जितना जीता है न दोस्तों, यदि डाइप्टिज की बीमारी को आप अच्छे से मैनेज करेंगे, तो उससे अधिक जीवन जीएंगे. तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस डाइप्टिज की बीमारी को मैनेज कैसे करना ह और वो सबसे बड़ी गलती क्या है जो इस बीमारी के दोरान 99% लोग करते हैं. दोस्तों सबसे पहले तो आप जो भी अपनी दवा ले रहे हैं, आप उसको as it is ऐसे ही लेते रहें. इसके साथ में आज की इस वीडियो में मैं आपको दिंचरिया बताऊँगा, एक नुस्ख पहले बताते हैं इस दिंचरिया के बारे में, जो सबसे महत्यपून है, इस जो मैं दवा बताऊँगा, जो नुस्खा बताऊँगा, उससे भी अधिक महत्यपून है आपकी लाइफस्टाइल. दोस्तों आपको सबसे पहले सुबे उठना है, और सुबे उठकर आपको दो स तीन गिलास पानी पीना है, सधान पानी, नॉर्मल पानी पीकर आप घूमने चाहिए, सैर वगरे आपको जुरूर करनी है, दोस्तों आपको सलो नहीं चलना, तेज कदमों के साथ चलना है, जितना भी आप चल सके अच्छी तरह से, आपको ये काम दोनों टाइम करना है, स् मेथी दाना का, आदा चमच कलोंजी के बीजों का, आप पानी में विगो कर रख दीजे, और सुबे खाली पट घूम कर आने के बाद आप उस पानी को पीजिए, और मेथी दाना और कलोंजी को चबा चबा कर खालीजिए, उसके बाद बारी आती है नुस्खा लेने की, करते हैं, पर आपने हलका खाना लेना है तीनो टाई में, अब नुस्खे के लिए जो आपको सामगरी चाहिए, वह है दोस्तों, आपको इसको बनाने के लिए चाहिए, 50 ग्राम मोटी सौफ चाहिए, जो हम अचार वगरह में परियोग करते हैं, 50 ग्राम आपको सूखा आमल की कुठली दोस्तो आपने इन सब को किसी भी पंसारिस लेकर आपको इनको चाया में सुखाना है और इनका कूट पिसकर गराइंडर करके इनका पाउडर बनाना है ये है वो नुस्खा जो आपको खाना खाने से आदा घंटा पहले लेना है अब आप इसका सेवन कीजी और कभी लोग आपको हर चीज पर ध्यान देने के लिए बोलेंगे पर कभी कोई आटे के बारे में नहीं बोलता और ये ही वो आटा है जो हम सुबे खाते हैं दोपहर खाते हैं और रात को डिनर में भी खाते हैं पर इसकी तरब कोई ध्यान नहीं देता हर कोई कहेगा दबाई को सही कीजे आप एक अना छोड़ दीजे आप मल्टी ग्रेन का परियोग कीजे क्योंकि यदि आप स्टार्टिंग से मल्टी ग्रेन आटे का परियोग करते तब आपको ये बीमारी होते ही नहीं जो आप आज भूगत रहे हैं और ना सिरफ दोस्तों ये डाइब्टिस की ब रेसो बताता हूँ आपने उस रेसो के अकोर्डिंग साटे को पिस्वाना है दोस्तों आपने क्या करना है आप दस हिस्से तो लेंगे ग्यों के दो हिस्से आप लेंगे चने के दो हिस्से ही लेंगे आप बाजरे के एक हिस्सा लेना है आपने दोस्तों जोंका और एक हिस् स्वाई और इस आठे की आपने रोटी खानी है, दोस्तों जो काले चने होते हैं, उनमें फाइबर आधिक होती है, इनमें घुलंसील और एगुलंसील दोनों तरहे के फाइबर होते हैं, इसका गलेसमिक इंडेक्स कम होते हैं, इसलिए डायप्टिज के रोगियों के लिए बहुत अधिक लापकरी है ये आपके हड़ियों की कमजोरी को भी दूर करेगा आपके स्रीर में जो डायप्टिज के कान कमजोरी आ जाती है उसको ये दूर करेगा दूसरी आपने इसमें विलानी है बाजरा दोस्तो बाजरे में परचूर मातरा में पोसक तत्तव होते हैं यही वजय है कि बाजरा बहुत सारी बीमारियों को दूर करता है और खास कर बलड सुगर लेवल को कंटोल करने में और वजन को घटाने में तो बाजरा एक राम बान है गेहूं और मक्का के मुकाबले बाजरे में बहुत अधिक न्यूट्रिशन्स पाय जाते हैं और ये गुल्टेन फ्री है तो आपको इस बाजरे को भी मिलाना चाहिए ये आपके सुगर को सोक लेगा जिससे कि आपका सुगर हमेशा नॉर्मल बना रहेगा तीसरी जो चीज है वो जो दोस्तों जोँ डाइपटीज के मुरीजों के लिए वर्दान है क्योंकि इसमें अंट्ऴक्षण्ड भरपूर मातरे में होते हैं फाइबर भी अधिक मातरा में होता है इसलिए हैं हमारे पेट के लिए फाइदेमन है और जब हमारा पेट सही होगा, किसी भी बिमारी को सबसे पहले सही करने का जो तरीक है न वो अपनी पेट को सही करना है और जब पेट सही हो जाएगा तो बिमारियां तो अपने आप ही दूर हो जाएगी जो अगली चीज है से में दोस्तो वो रागी है दोस्तो रागी डाइपटीज के मरीजों के लिए बहुत अधिक फाइदेमन है यह एक ऐसा अनाज है जिसमें न्यूट्रिशन्स बहुत अधिक पाये जाते हैं यह फाइबर का भी रिज्सोर्स है जो पचने में थोड़ा वक्त लेता है रागी को खाने के बाद आपको काफी देर तक भूक नहीं लगेगी जिससे आप जादा खाने से बच जाएंगे और आपका बलड सुगर लेवल कंट्रोल में बना रहेगा दोस्तो यह तो आप अधिक खाएंगे उसको मैनेज करने के लिए आपको अधिक दवाई खानी पड़ेगी एक आप कम खाएंगे तो आपका बलड सुगर लेवल भी कम बड़ेगा और आपको उसको मैनेज करने के लिए कम दवाई खानी पड़ेगी तरीका बस यही है आपने इस आटे की रोटी खानी है तीनों टाइम और दोस्तों यदि आप इस आटे की रोटी खाएंगे न तो डाइबटीज आपकी जो तीन सौसी, चार सौसी रहती थी थी न जब आप चेक करेंगे वो सो आ जाएगी यनि आप एक चीज मानिए आप गेहों की रोटी खा रहे हैं और वो ही दवाई ले रहे हैं जो आप आज ले रहे हैं उसके बाद जब आप फास्टिंग सुगर चेक करते हैं तो आपके डेट सो आती हैं आपकी बहुत सबे की आती होगी पर जब आप इस आते को सेम दवाई ली आपने कोई और प्रोसेस ने किया जैसे आप कर रहे हैं वैसे ही किया और आपने ये आता खाया तब आप अपना अगले दिन फास्टिंग सुगर चेक करना जो पहले डेट सो थाना दोस्तों वो असी पी आएगा यानी बिल्कुल नॉर्मल सो परसेंट आपका हंडर से नीचे रहेगा बस आपने ये गलती नहीं करनी है कि आप एक अनाज कही आटा खाई आपने मल्टी ग्रेन का खाना है और वो भी अपने घर पर पिसवाना है आप मार्किट से बना बनाया मत ले कराईए क्योंकि उसने किस रेसों में मिलाया हमें पता नहीं है क्या मिलाया हमें ये भी बता नहीं है आप अपने घर पर पिसवाएंगे तो आपको पता है ना मैंने गेहों में इतना बाजरा मिलाया इतना मैंने चना मलाया इतना रागी मिलाई इतना मैंने जो मिलाया यनि आपको पता है और बीमारियों से लड़ने का वो ही एक तरीक है कि आप वो खाईए जिसके बारे में आपको पता है तो दोस्तों आपी साटे की रोटी खाईए और जो दवा ले रहे हैं लेए और इस नुस्खे को लीजिए फिर देखिए आपका सुगर लेवल कैसे नॉर्मल होगा और धीरे धीरे आपकी वो इंगलिस दवाईयां भी बंद हो जाएंगी और आपके कॉम्पलिकेशन से भी आप बच रहेंगे आपका स्रीर निरोगी बन रहेगा स्रीर में कोई कमजोरी नहीं होगी घुटनों कदर्द, हाई बीपी, किडणी जैसी बीमारियों से, हार्ट टेक जैसी बीमारियों से बज़े रहेंगे तो दोस्तों देर किसे बात किये हैं, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर जूरू कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी इस वीडियो को देखकर इस डाइपटीज को अपने घर पर ही मैनेज कर सके हैं, और ज जदि आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो प्लीज हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की आइकोन को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाले वडियो की नोटिवकेशन आते रहे धन्यवाद दोस्तों.